नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है जिसका नाम है buy sell signal software. तो अगर आप शेयर मार्केट में काम करते हैं, लॉस से परेशान हैं या फिर आप जितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना रिटर्न आपको नहीं मिल रहा है, तो थोड़ा सा टाइम निकल के मेरा वीडियो को देख लीजिए, शायद ही आपके लिए कुछ बेनिफिट हो सकता है। आज को मैं Nifty Option के ऊपर बेस करके वीडियो बनाने जा रहा हूँ और इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूँगा जो मार्केट में कॉल कैसे बनता है, कैसे आप एक स्ट्रॉन्ग कॉल को आइडेंटिफाई कर सकते हैं और कैसे आप फेक कॉल से बच सकते हैं। जैसे हम लोग को सबको पता है मार्केट में हर रोज़ काफ़ी सारा कॉल बनता है, जिसमें से कुछ कॉल अचीव होता है, मैक्सिमम कॉल अचीव नहीं हो पाता है। तो कॉल आइडेंटिफाई करने का तरीका क्या है, कैसे आप एक स्ट्रॉन्ग कॉल को आइडेंटिफाई कर सकते हैं और कैसे आप फेक कॉल से बच सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं सारा चीज़ एक्सप्लेन करूंगा, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, काफ़ी सारा नॉलेज आपको इसमें मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने का पहले एक बार बता देना चाहता हूँ, अगर आप इस मार्केट में न्यू हैं, अकाउंट ओपन करना चाहते हैं या हम लोग का थ्रू ज्वाइन होना चाहते हैं, जैसे हम लोग एल एस ब्लू के साथ काम करते हैं, काफ़ी अच्छा ब्रोकर कंपनी है, काफ़ी सारा फैसिलिटीज भी दे रहा है। बेसिकली अगर आप Option ट्रेडर है तो Option ट्रेडिंग के लिए एल एस ब्लू का प्लेटफॉर्म और भी अच्छा है। तो और डिटेल्स जानकारी लेने के लिए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन मिलेगा, वहाँ पर अकाउंट ओपनिंग का फॉर्म का लिंक मिल जाएगा। लिंक को ओपन करके फॉर्म को सबमिट कर दीजिए, आपका पास एल एस ब्लू की तरफ से फ़ोन चला जाएगा। मन में जो भी डाउट या क्वेरीज है आप डायरेक्टली उनसे कर सकते हैं। तो आज को जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, Nifty 18,200 का कॉल का ऊपर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अब बेसिकली, बेसिकली अगर आप Option Buyers हैं, देखिए अभी मैक्सिमम ट्रेडर Option बाय कर रहा है। अब Option बाइंग जितना प्रॉफिटेबल है उससे काफ़ी गुना ज़्यादा रिस्की भी है। तो यहाँ पर 2 से 3 पॉइंट मैं पहले आपको बता देना चाहता हूँ। Option बाइंग में फर्स्ट ऑफ ऑल ज़्यादा वेट नहीं करना है। अगर आप Nifty Option में काम कर रहे हैं, जैसा आज का वीडियो मेरा Nifty का ऊपर है, तो Nifty Option में हम लोग का माइंड सेटअप रहता है 10 टू 15 पॉइंट वाली। आप क्वांटिटी को बढ़ा कीजिए बट पॉइंट को छोटा रखिए। बहुत टाइम हम लोग देखते हैं अच्छा खासा बेनिफिट तो ला रहे हैं बट सही जगह पे नहीं निकलने का चक्कर में जितना भी प्रॉफिट मिलता है उतना नहीं मिलता है। तो Nifty में अगर आप काम कर रहे हैं 12 से 15 पॉइंट हार्डली वेट कीजिए, उससे ज़्यादा वेट मत कीजिए। तो ये एक बायर्स के लिए सजेशन है। हाँ, एक्सपायरी डेट में मार्केट में कुछ भी हो सकता है, उस टाइम आप थोड़ा सा ज़्यादा रैली बनाइए but otherwise 10 to 15 point का अंदर खेलने का कोशिश कीजिए। अब देखिए चार्ट हम लोग एनालिसिस करेंगे कैसे, देखिए एकदम बिगिनिंग से समझाता हूँ। यहाँ पर सपोज आज को मार्केट ओपन हुआ था, this the first candle of today, तो मुझे दिखाई दे रहा है ऑलरेडी अगले दिन सेलिंग का कॉल चल रहा है और आज को वही सेल का कॉल को कंटिन्यू किया है। अगर मार्केट यहाँ पर गिर रहा है तो हम लोग क्या करेंगे, पुट बाय करेंगे। जनरली मार्केट यहाँ पर गिरा है इसीलिए कॉल गिरा है। अगर आप Option Buyers हैं तो ऑब्वियसली यहाँ पर पुट बाय कीजिएगा। जैसे 18,200 का कॉल का बदले आप 18,200 का पुट बाय करके यहाँ पर प्रॉफिट बना सकते हैं। अब जो बंदा यहाँ पर सेलिंग भी कर रहा है तो सेलिंग करने का रूल क्या है, अगर अगले दिन का सारा कंडीशन मेरा फेवर में है, लॉजिक है जो फर्स्ट कैंडल का लो तोड़ने के बाद आपको सेल करना है और नीचे में जो रेड डॉटेड लाइन है ये आपका सपोर्ट लाइन है। अगर कोई बंदा यहाँ पर सेल कर रहा है जिस टाइम मार्केट का वैल्यू था 84, उसको दिखाई दे रहा है जो ये जो रेड डॉटेड लाइन है उसका सपोर्ट लाइन है, तो यहाँ पर अच्छा खासा मौका है मार्केट में प्रॉफिट निकालने का। तो देखिए 30 से 35 पॉइंट का मौका था, यहाँ से लेके यहाँ तक आप आराम से प्रॉफिट बना सकते हैं। तो ये जो रेंज मार्केट में क्रिएट होता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सुबह को मार्केट ओपन होते ही हम लोग यहाँ पर सेल करके लगभग यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया। आप अगर Option Buyers है यहाँ पर पुट बाय करके प्रॉफिट बना सकते हैं। मिडिल में देखिए आपको दो लाइन दिखाई देगा जो क्रॉसओवर हो गया, इसका कलर यहाँ पर चेंज हो गया ग्रीन में, तो ये आपका एग्जिट पॉइंट है, इसको देखते हुए एग्जिट कर सकते हैं, या फिर नीचे का जो ब्रिक्स है इसको भी देखते हुए आप अपना पोजीशन को छोड़ सकते हैं। देखिए नीचे का ब्रिक्स के बारे में मेरा पहले का वीडियो में मैं ऑलरेडी बताया हूँ। ये जो नीचे वाला इंडिकेटर है यहाँ पर देखिए थ्री टाइप ऑफ कैंडल दिखाई देगा, green, red and blue. Green buying के लिए, रेड सेलिंग के लिए, ब्लू मतलब है ट्रेंड रिवर्सल हो रहा है। तो सेलिंग का टाइम ब्रिक्स का कलर रेड होना चाहिए और ये ब्राउन कलर का लाइन का नीचे इसका मूवमेंट होना चाहिए। और जैसे ब्रिक्स का कलर ग्रीन होना शुरू करेगा और ब्राउन का ऊपर चला जाएगा तो समझ जाना है जो मार्केट यहाँ से अप ट्रेंड जाने वाला है। अब यहाँ पर एक छोटा पॉइंट देखिए, जो ट्रेडर है मेरा उसके लिए बोलना चाहता हूँ, देखिए जहाँ पर ब्रिक्स ब्रेकआउट होता है अगर उसी टाइम एंट्री आपको मिल जाता है तो दिस इज वेरी गुड. जैसे इस कैंडल पे अगर मुझे एंट्री मिल जाता बाइंग का तो मैं यहाँ से एक लंबा प्रॉफिट बना सकता था, बट कॉल बहुत लेट में बना। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है। अगर आप इस कॉल में भी एंट्री लेते हैं, जैसे इस कैंडल का ओपनिंग वैल्यू से अगर देखा जाए 67 से लेके 87, मतलब एक कैंडल में 20 पॉइंट का मूवमेंट कर दिया है। यहाँ पर और थोड़ा ऊपर जाने का चांसेस तो था, बट यहाँ पर मार्केट साइडवेज करके नीचे गिरा दिया। अब ऐसा केस में आप नीचे का ब्रिक्स को देख सकते हैं, जैसे इस कैंडल से नीचे का जो ब्रिक्स का कलर है देखिए ब्लू हो गया था। तो ब्लू होने का मतलब एक चीज़ होता है जो यहाँ से मार्केट ट्रेंड रिवर्सल हो रहा है या साइडवेज में जा रहा है। अगर आप प्रॉफिट कर लिए हैं अपना एक्सपेक्टेशन का जैसा, आप यहाँ पर प्रॉफिट छोड़ भी सकते हैं। अदरवाइज देखिए यहाँ पर मिडिल में ये जो दो लाइन आपको दिखाई देगा जो ग्रीन होके चल रहा था वो यहाँ पर आके क्रॉसओवर होके इसका कलर पिंक हो गया, तो यहाँ पर भी आपका पोजीशन सेलिंग का तरफ जा रहा है, उतना इंडिकेशन आपको मिल गया। जैसा ये सेल का कॉल भी यहाँ पर बना था, यहाँ पर भी देखिए वही सेम कंडीशन आपको देखना है। तीन कंडीशन हम लोग का सॉफ्टवेयर में है। एक सिग्नल का पहले स्टार बनना चाहिए, नीचे का रिबन रेड होना चाहिए सेलिंग में, और ये जो ब्रिक्स है ये रेड होगा और ब्राउन का नीचे रहेगा। इस पॉइंट को थोड़ा सा ध्यान दीजिए, काफ़ी हद तक आपको हेल्प करेगा। ये जो ब्रिक्स का ब्रेकआउट होता है, जैसे ब्रिक्स का ब्रेकआउट यहाँ पर हुआ है और कॉल मुझे यहाँ पर मिल रहा है, तो ये काफ़ी एक लंबा रैली मार्केट में छोड़ दिया है। अगर जिस टाइम ब्रिक्स का ब्रेकआउट हुआ है और उसी टाइम अगर मुझे कॉल मिल जाता तो यहाँ पर देखिए प्रॉफिट निकलने का चांसेस काफ़ी अच्छा होता। तो हमेशा ये सेटअप आपका फेवर में नहीं रहेगा, बट कोशिश कीजिएगा मैच करवाने का। इस टाइप का सिचुएशन में आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट मिलने का चांसेस है। और जब आपको दिखाई देगा जो ब्रिक्स में ऑलरेडी एक रैली हो चुका है, उसका बाद सिग्नल बन रहा है, अगर आप वहाँ पर काम कर भी रहे हैं तो थोड़ा सा अलर्ट रहना है और लॉट क्वांटिटी थोड़ा कम करके खेलिएगा। अल्टीमेट देखिए यहाँ पर बाय का कॉल बना था, इसी सेम कंडीशन का साथ यहाँ पर एक प्रॉफिट देखे गया। तो ये जो नीचे का ब्रिक्स का ब्रेकआउट है ये हम लोग को काफ़ी हद तक हेल्प कर रहा है सही जगह पे एंट्री लेने के लिए और सही जगह पे मार्केट को छोड़ने के लिए, क्योंकि Option Buyers के लिए एंट्री जितना इंपॉर्टेंट है एग्जिट उतना ही इंपॉर्टेंट है।
भले किसी दिन आपको सेटअप अगर आपका फेवर में नहीं जा रहा है तो उस दिन ट्रेड मत कीजिए, बट कंफ्यूजन लेके मन में कोई भी डाउट लेके ट्रेड करने का ज़रूरत नहीं है। दिन में एक या दो कॉल आपको परफेक्ट मिलेगा, जब तक वो परफेक्ट सिचुएशन आपको नहीं मिल रहा है तब तक ट्रेड करने का ज़रूरत नहीं है। याद रखिएगा, ट्रेडिंग का मतलब ही होता है अपॉर्चुनिटी। अगर अपॉर्चुनिटी है तो ट्रेड करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। तो ये जो सॉफ्टवेयर है ये छोटा-छोटा पोजीशन में आराम से आपको इंटरडे में प्रॉफिट देके जाएगा। और आपको ये पैटर्न को समझना है, ये यहाँ पर जो जो इंडिकेटर हम लोग लगाए हैं हर एक इंडिकेटर काम को समझना है। अगर आप सही से इंडिकेटर को फॉलो करेंगे तो इस मार्केट में आराम से रिटर्न ला पाएंगे। और इस मार्केट रिलेटेड अगर आपका, अ, मन में कोई भी डाउट या क्वेरीज रहा मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो का नीचे, अ, मेरा डिस्क्रिप्शन में मेरा डिटेल्स दिया हुआ है, मुझे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। या फिर चैनल पे जाइए, मेरे चैनल पे काफ़ी सारा वीडियोज़ है, बहुत सारा वीडियोज़ है, आप थोड़ा सा टाइम निकाल के देख लीजिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा, बहुत सारा चीज़ आपको सीखने के लिए मिलेगा। मन में कोई भी डाउट या क्वेरीज रहा मुझे पूछ सकते हैं। और एक ही चीज़ फाइनली बोलूँगा, अगर आप Option Buyers है या सेलर्स है जो भी हो, स्पेशली अगर आप Option Buyers है आपको दो तीन पॉइंट को ध्यान जरूर रखना है। कहाँ पर आप एंट्री ले रहे हैं उस टाइम मार्केट में कितना ज़्यादा फोर्स है और एग्जिट कहाँ पर करना है। और एक डिसिप्लिन ट्रेडर बनिए, ज़्यादा वेट मत कीजिए, भले ही क्वांटिटी को बढ़ा कीजिए, पॉइंट को दस से पंद्रह का अंदर ही रखने का कोशिश कीजिए। तो thank you, thank you so much, good bye.